बहुत बहुत शुक्रिया सोनल। स्वागत है सर आपका हमारे गुरुग्राम मंच पर। देश और प्रदेश दोनों ही 2024 में चुनाव की तरफ आगे बढ़ रहा है, तो ऐसे में इन 9 साल में केंद्र सरकार ने क्या कुछ खास किया, किस तरह से देखते हैं, क्योंकि केंद्र में आप मंत्री भी हैं, एक बड़ा अनुभव आपको राजनीति का भी रहा है, तो इन 9 साल की बात करें खास तौर से केंद्र सरकार के, किस तरह से देखते हैं इन्हें सर?
देखिए, केंद्र सरकार की अगर बात करें तो सबसे पहले जिस पे हमारा ध्यान आकर्षित होना चाहिए वो हमारी इंटरनेशनल इमेज जो पहले की निस्बत कितनी ज़्यादा बेहतरीन हुए है, और ख़ास तौर पे पिछले चार पाँच साल के अंदर। लेकिन कुल मिलाकर के अगर देखें, जो कोविड आया था उससे पहले देश की क्या साख थी और कोविड आने के उपरांत हमारी क्या साख बनी है, इसके ऊपर अगर ध्यान देंगे तो आपको महसूस होगा कि जो मुल्क हिंदुस्तान एक ज़माने के अंदर यूँ उसके विषय के अंदर सोचा जाता था कि इसको हम कुछ ना कुछ प्रदान करेंगे, इनसे लेने की किसी की सोच नहीं थी, इनको देने की और कितना देना है उसकी सोच आमतौर पे ये जो समर्थ मुल्क थे उनकी इस तरह की सोच हुआ करती थी। लेकिन जैसे कोविड का प्रकोप विश्व के अंदर छाया, जगह जगह के ऊपर लोगों ने तिराही तिराही मचाई, वैक्सीनेशन के लिए जो बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज थीं उन्होंने अपना पाउंड ऑफ फ्लैश लेने के लिए गरीब मुल्कों को, ख़ास तौर पे जो लैटिन अमेरिका के मुल्क हैं या अफ्रीका के, सब सहारन अफ्रीका के मुल्क हैं, उनके अंदर किस तरह से उनसे पैसे निचोड़ने की कोशिश करी। उस टाइम भारत उनके सहयोग के लिए, समर्थन के लिए और मदद के लिए पैदा हुआ। न केवल हमने वैक्सीन अपने खुद के लिए इस्तेमाल करी, बल्कि हमने उन मुल्कों को भी दी जहां पर वो लोग उनसे बहुत ज़्यादा भारी कीमत वसूल करने की सोच रहे थे। तो इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो भारत की इमेज कोविड के उपरांत बहुत बेहतरीन हुई है, और कोविड के उपरांत अगर फाइनेंशियल तौर पे भी अगर गिना जाए, जो मुल्क हमारे ऊपर शासन कर गए, यूनाइटेड किंगडम जैसे, आज उनकी सालाना दर, रेट ऑफ ग्रोथ जीडीपी की दो और तीन परसेंट के बीच में चल रही है। पिछले साल जो गया है, जो फाइनेंशियल ईयर पिछला वाला गया है, हमारी आर्थिक स्थिति, डेवलपमेंट ऑफ the GDP was 7.2% as compare to 2.5% यूरोपियन यूनियन, अमेरिका, इनकी तो वो दो और तीन के बीच में ही मंडला रही है। तो इस तरह से हमारी फाइनेंशियल स्टेटस और मुल्कों की बनिस्बत बेहतरीन हुई है पिछले आठ नौ सालों के अंदर। और जो लोग यूँ सोचा करते थे कि भाई हिंदुस्तान के लिए हम कुछ ना कुछ देंगे, आज के दिन वो यूँ सोचते कि हिंदुस्तान से शायद आने वाले समय के अंदर आर्थिक तौर पे हमारे को कुछ मदद मिल जाएगी।
कुछ कुछ मिलेगा यहाँ से। जी। लेकिन सर, विपक्ष लगातार बहुत सारे मुद्दों पर घेरता भी रहा है और लगातार घेर भी रहा है। फिर चाहे जैसे कोविड की बात करें तो लाशों को लेकर भी राजनीति हुई, बेरोजगारी को लेकर भी सवाल उठते रहते हैं और भी कई महंगाई की बात करें, ये तमाम मुद्दे भी है जिसको लेकर विपक्ष सरकार पर निशाना साधता रहा है।
देखिए, विपक्ष का काम तो है आ, कोई ना कुछ निशाना बना करके सरकार को परेशान करने का और अपने आप को बेहतरीन लाइट के अंदर दिखाने का। लेकिन अंग्रेजी में कहते हैं ना, the proof of the pudding is in the eating. आज आप इतिहास देखो हिंदुस्तान के राजनीतिक तौर के ऊपर, जब से हमारी प्रजातंत्र प्रणाली स्थापित हुई है सन सैंतालीस के बाद या सन बावन के बाद, अनेक बार सरकारें चुनी गई हैं। कई बार सरकारें एक बार चुनने के बाद दूसरी बार भी उसी पार्टी की सरकार चुनी गई है। लेकिन पिछले पिचहत्तर साल के इतिहास के अंदर मुझे तो कहीं ऐसा नज़र नहीं आता कि किसी एक पार्टी को एक बार चुनाव जीतने के बाद दूसरी बार जब वो चुनाव के अंदर उतरती है तो पहले की बनिस्बत उसकी परफॉर्मेंस बेहतरीन होती है। तो कहाँ पहले पाँच वर्षीय जो योजना थी हमारी चौदह से लेकर के उन्नीस तक, उस टाइम के ऊपर लोगों ने हमारे को, हमारी पार्टी को, नरेंद्र भाई मोदी को दो सौ तिहत्तर वोट दिए, एम पीज़ दिए थे। और जब ये उन्नीस के अंदर चुनाव हुआ, हालांकि कह रहे थे अपोजिशन वाले एंटी इनकम्बेंसी वगैरह वगैरह, तो हमारे को दो सौ तिहत्तर से बढ़कर के तीन सौ तीस सीट हासिल करी। तो मैं तो यूँ कहूँगा कि प्रजातंत्र के अंदर अपोजिशन तो अपनी बात करेगी और सरकार अपनी बात करेगी, और फैसला करना किसने है? जनता ने।
जाहिर सी बात है, फैसला जनता ने करना है। तो 2024 में एक बड़ी हैट्रिक की उम्मीद लगा रही है बीजेपी।
देखो, उम्मीद तो दुनिया उम्मीद पे जिंदा है। कोई तो यूँ, कोई भी पार्टी यूँ नहीं कहती कि भी हम हारेंगे। और जो अपोजिशन वाले हैं वो भी अपोजिशन इसीलिए कहते हैं कि शायद हम आने वाले समय के अंदर सत्तासीन हो जाएं। लेकिन जिस तरह से हमारे देश का उद्धार पिछले नौ सालों के अंदर हुआ है, जिस तरह से साख हमारे प्रधानमंत्री की नेशनली और इंटरनेशनली के तौर के ऊपर बंधी है, तो मैं समझता हूं कि बीजेपी को ये अपने आप को पीठ थपथपाने के लिए आ, अच्छा वक्त है कि शायद 24 के अंदर भी हम उसी तौर के ऊपर दोबारा से सत्तासीन या तीसरी बार सत्तासीन हो जाएं।
अहिरवाल की बात करें सर, देश की तो हमने बात की कि 9 साल में क्या कुछ खास देश ने हासिल किया बीजेपी सरकार के शासन में। अहीरवाल की बात करें तो क्या कुछ उपलब्धियाँ देखते हैं इन 9 साल में और कहाँ तक पहुँचता और बढ़ता महसूस किया है इस अहीरवाल को आपने इस 9 साल के टेन्योर में?
देखो, अहीरवाल टर्म एक बड़ा सीमित सा टर्म हो जाता है। इससे बेहतर तो मैं यूँ कहूँगा कि आप इसको रेफ़र करें दक्षिणी हरियाणा के तौर के ऊपर।
बिल्कुल।
और दक्षिणी हरियाणा के अंदर हमारा जो फरीदाबाद, पलवल, मेवात, गुड़गांव और रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, झज्जर, दादरी, ये जो ज़िले बन गए हैं बाद में, ये सारा दक्षिणी हरियाणा कहलाया जाता है। तो इनके अंदर सबसे भारी जो दिक्कत थी पानी की थी। दिल्ली से पार होकर के पानी गंदा जाया करता था, पीने के लिए पर्याप्त पानी की मात्रा मिलती नहीं थी, इधर तो पहुंचता ही नहीं था। जो नारनौल जैसे या नांगल चौथी जैसे क्षेत्र हैं, वहाँ पर 1500 फुट तक खोद करके आप पानी निकालने की कोशिश करें तो आपको पानी नहीं मिलता था, सूखी खाक मिलती थी। तो सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि जो पानी की व्यवस्था हमारी सरकार ने करी है, पानी की संख्या जो बढ़ाई है, यहाँ पर नहर नालों के मार्फत उसकी मरम्मत करके पानी को पहुँचाया, ये सबसे भारी उपलब्धि हमारी है। दूसरा, जब पानी होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत दूसरी होती है। इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर मैं समझता हूँ कि जितना काम इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर के ऊपर हमारे यहाँ पे हुआ है, शायद जब से हरियाणा बना है सन छियासठ से, इतना ज़्यादा काम इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर दक्षिणी हरियाणा के अंदर आज तक नहीं हुआ। और मैं अगर आपको सूची बताऊं, फर्जन जैसे एम्स हेल्थ की अगर बात करें तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे दे, हमारे देश के अंदर तकरीबन तकरीबन देहात के क्षेत्रों के अंदर बहुत कम था, डॉक्टर भी नहीं जाना चाहते थे। लेकिन हरियाणा और दक्षिणी हरियाणा एक ऐसा स्थान है जहां पर भारत सरकार की तरफ से दूसरा एम हमारे प्रदेश को मिला है। दूसरा इसलिए कह रहा हूं कि एक बादशाह के अंदर भी एम्स था जो कि All India Institute of Medical Sciences Delhi की शाखा है, लेकिन उसको छोड़ते हुए एक नया एम्स मनेठी माजरा के अंदर स्थापित करना, मैं समझता हूं हमारी सरकार की एक बड़ी भारी उपलब्धि है। और दिक्कत ये हुई कि हमने जहाँ पहले इसको सुनिश्चित किया था, जो गांव था मनेठी, उसने अपनी ज़मीन 200 एकड़ देना मंजूर कर दिया था, लेकिन दुर्भाग्य से जो ज़मीन वो उन्होंने दी उसके ऊपर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की और फॉरेस्ट वालों की आपत्ति होगी, क्योंकि अरावली का फॉरेस्ट एरिया डीम्ड फॉरेस्ट के तौर के ऊपर गिना जाता था। तो उन्होंने कहा ये डीम्ड फॉरेस्ट के अंदर हम नहीं बना सकते।
उनके बगल वाला गांव है माजरा, तो उन लोगों ने फिर वो बेड़ा उठाया और उन्होंने कहा कि हम 200 एकड़ ज़मीन दे देंगे आपको। तो आज के दिन 200 एकड़ ज़मीन दे दी है और वहाँ पर बोर्ड लग गया है, उसके लिए आ, कुछ पैसा बाउंड्री वॉल बनाने के लिए तजवीज़ हो गया है और हम उम्मीद करते हैं कि जल्दी प्रधानमंत्री उसका शिलान्यास रखेंगे। तो ये तो हो गया, आपने पूछा तो बड़ी लंबी सूची है तो बताओ।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बताइए सर। <laughs> तमाम लोग जानना भी चाहते हैं कि जो विकास है वो सूचीबद्ध।
हाँ तो ये तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हुई।
जी जी,
दूसरा जहाँ बात रहती है रोड्स की, कोई भी मुल्क समर्थ नहीं बन सकता जब तक कि उसके यहाँ पर रोड्स का इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो, रेलवेज़ का इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो। तो हमारे यहाँ अगर दो चार ही गिनाता हूँ मैं आपको, तो हमारे यहाँ एक लाख करोड़ का दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे बन रहा है, जो देश का सबसे बेहतरीन एक्सप्रेसवे बनेगा, एक लाख करोड़ का। तीन ज़िले दक्षिणी हरियाणा के, मतलब गुड़गांव और मेवात और कुछ हिस्सा हमारा इसका फरीदाबाद का, ये सारा का सारा हमारा हमारा इसके अंदर शामिल होता है। एक लाख करोड़। गुड़गांव एक्सप्रेसवे छोटा सा है, 28 किलोमीटर, पर यहाँ पर ज़मीन की कीमत इतनी, देखो आप, 28 किलोमीटर के अंदर हमने गुड़गांव या द्वारका एक्सप्रेसवे बनवाया है, 8000 करोड़ रुपया लगा है। गुड़गांव के अंदर ज़मीन इसलिए हो गई क्योंकि यहाँ डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा हुई है, और उसकी जगह अगर उसकी तुलना करी जाए तो ट्रांस हरियाणा एक्सप्रेसवे बनवाया है, उसकी उसका फासला शायद 200 किलोमीटर तक का होगा, तो उसके अंदर भी 8000 करोड़ रुपए लगे हैं।
जाहिर सी बात है जी।
जो नांगल चौधरी से लेकर के कोई चंडीगढ़ जाना चाहता है तो उसको गुड़गांव दिल्ली आने की आवश्यकता नहीं, हरियाणा के बीचों बीच कटता हुआ और वो सीधा आपको अम्बाला पहुंचा देता है। तो हमने एक रोड्स का इंफ्रास्ट्रक्चर ले डाउन किया है, हमने हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर ले डाउन किया है, और हमने इलेक्ट्रिफिकेशन और जो आ, रे, रेल यातायात है उसका इंफ्रास्ट्रक्चर ले डाउन किया है। इलेक्ट्रिफिकेशन जयपुर से लेकर के रेवाड़ी तक की, ये सबसे पहले हमारे दक्षिणी हरियाणा के अंदर शुरू हुई है। गुड़गांव के अंदर मेट्रो का जिक्र करें, मेट्रो हमारे यहाँ पहले चौदह से पहले आ गई थी, उस टाइम भी सौभाग्य से मैं यहाँ का लोकसभा का सदस्य था। तो जो हुडा सिटी सेंटर तक दिल्ली से मेट्रो आई थी वो तो हमारे पहले वाले कार्यक्रम के दौरान हो चुकी थी, नौ साल का तो जिक्र मैं उसमें नहीं करता। लेकिन जब मैं सन चौदह के बाद मंत्री बना भारत सरकार के अंदर, नरेंद्र भाई मोदी की सरकार के अंदर, तो मेरा एक ये सपना था कि किसी तरह से गुड़गांवा का जो पुराना हिस्सा है जो इतना राजस्व नहीं देता, नया वाला गुड़गांवा है, चाहे आईटी हो या कुछ इंडस्ट्री हो, वो सारा बहुत पैसा पैंसठ सत्तर फीसदी तक हरियाणा को राजस्व देता है। केंद्र के अंदर भी आज भी मैं सुन रहा था कि कुल छियालीस लाख करोड़ का उत्पाद, छियालीस लाख का करोड़ का, का राजस्व हरियाणा से मिलता है, उसमें से 36 यानी कि ओनली 10 परसेंट लेस वो हरि सिर्फ गुड़गांव से जाता है। तो जो ये जो ओल्ड गुड़गांव है उसके यहाँ से लोगों को यातायात में परेशानी होती थी क्योंकि उनके पास खुद का साधन नहीं था। तो ये सपना मेरा चौदह के अंदर हुआ था। तो जो उस टाइम जब मैं मंत्री बना मोदी सरकार के अंदर, तो मैंने निवेदन किया, पीएम से भी किया, सी सीएम से भी किया कि जी हमारे गुड़गांव को भी पुराने वाले को जोड़ दो। फिर सौभाग्य से मेरे को अर्बन डेवलपमेंट का मंत्रालय संभलवा दिया गया। तो उस टाइम मैंने निर्देश दिए थे कि भाई इसका तुम प्लान बनाओ और इसको तुम ओल्ड गुड़गांव को भी करो, क्योंकि यही लोग ऐसे हैं जो हमारे को सत्तासीन करते हैं।
एक लंबे समय से इंतजार भी था कि मेट्रो कब मिलेगी पुराने गुरुग्राम को।
हाँ, तो वो अभी हाल ही के अंदर केंद्रीय कैबिनेट की तरफ से 5,500 करोड़ करीब इसकी लागत के ऊपर मंजूर हो गया है। तो मेट्रो भी हमने दी है। तो मेट्रो की जिक्र मैंने कर दिया, हेल्थ का मैंने जिक्र कर दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर आपके पुल, ब्रिजेस, हाईवेज का मैंने जिक्र कर दिया। तो ये हमको मिली है।
जी।